हेलो गाइस, स्वागत है मेरी नई वीडियो में। और ये वाली वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेट आ रही है, उसके लिए सॉरी। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो गई थी, लेकिन अभी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो अब से वीडियो हमेशा पहले की तरह आया करेंगी, जैसे पहले आया करती थी। और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते, चलिए इंट्रो लगाते और शुरू करते हैं। जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा, सिटूरू की मॉम का मर्डर हो जाता है और उसी अनजान आदमी ने आके सिटूरू की मॉम का मर्डर किया रहता है। और सिटरू जब अपने घर पे आता है और अपनी मॉम को मारा हुआ देखता है, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसकी मॉम का मर्डर किसने किया। और तब तक पुलिस आ जाती है और सिटूरू को ही वो अरेस्ट करने वाले रहते हैं उसकी मॉम के मर्डर केस में। और सिटूरू पुलिस को देख के वहाँ से भागने लगता है और उसे भागते भागते रिवाइवल आता है और वो अठारह साल पीछे चले जाता है। और जिन्हें रिवाइवल का मतलब नहीं पता, मैं उन्हें बता देता हूँ। और रिवाइवल जब भी सिटूरू को आता है तब वो टाइम में पाँच मिनट पीछे चले जाता है और ऐसा तभी होता है जब कोई चीज़ बुरी होने वाली रहती है। और सिटूरू बहुत सारी चीज़ों को मैनेज कर लेता है बुरा होने से, लेकिन कभी कभार उसी के साथ कुछ बुरा हो जाता है। और अब आगे सिटरू अठारह साल पीछे आने के बाद सोच आता है कि वो इतने साल पीछे कैसे आ गया। और वो क्लासरूम में जाने के बाद सबसे पहले डेट देखता है जो कि दिया रहता है 1988 सेकेंड मंथ 15 फरवरी। और वो अपना सीट रिमेंबर करने की कोशिश कर रहा रहता है और वो गलती से कायो की सीट पे बैठता है तो उसके बाजू वाला लड़का उसे बताता है कि ये कायो की सीट है। और हम देखते हैं क्लासरूम के टीचर को, जिनका की नाम रहता है गाकू याशिरो, और वो सबको बताते हैं कि आज भी कायो लेट आने वाली है। और सिटरू अपने बेंच पे बैठने के बाद सोच आता है कि वो इतने ज़्यादा साल पीछे कैसे आ गया। और तब तक लंच टाइम का टाइम होता है और सिटरू डिसाइड करता है कि वो अपने घर के लिए जाएगा। और सिटरू वहाँ से उठ के सीधा अपने घर के लिए जाने लगता है। और सिटरू जब स्कूल से निकलता है तभी उसको कायो मिलती है रास्ते में, लेकिन वो कायो को बाईपास करते हुए सीधा अपने घर के लिए आ जाता है। और वो अपने घर पहुँचने के बाद सोच आता है कि वो घर के अंदर कैसे जाए। तभी उसको साइड में की मिलती है और वो घर का दरवाज़ा खोल के सीधा अंदर चले जाता है। और सिटू अपने घर को देख के बहुत ही ज़्यादा खुश रहता है क्योंकि वो अपने पुराने वाले घर में आ गया है जिसमें कि वो पहले रहा करता था। और सिटू सबसे पहले जाके अपनी पुरानी चीज़ों को देखता है जिसमें कि उसका सबसे फेवरेट रेंजर मास्क रहता है और सिटरू का फेवरेट एनिमे कैरेक्टर भी। और सिटरू उस रेंजर मास्क को लेके बैठा रहता है और बैठे बैठे वहीं पे सो जाता है। और फिर शाम को जब उसकी मॉम घर आती है तो सिटरू ने देख के बहुत ही ज़्यादा खुश रहता है। तो सिटरू की मॉम पूछती है कि वो खाने में क्या खाएगा, तो सिटरू ने बता देता है। और फिर सिटरू की मॉम जब खाना बना देती है और फिर वो दोनों खाना खाने बैठते हैं और सिटरू खाना खाते खाते रोने लगता है। तो सिटरू की मॉम पूछते है इसमें रोने की कोई भी बात नहीं है। और सिटरू क्यों रो रहा रहता है? क्योंकि एक दिन पहले उसी की मॉम उसके सामने मरी हुई थी, लेकिन आज देखो उसकी मॉम उसी के साथ बैठ के खाना खा रही रहती है। और सिटरू को पूरी तरीके से विश्वास हो जाता है कि हाँ ये रिवाइवल ही है। और फिर अगले दिन सिटरू जब स्कूल जाता है तब वो सोच रहा था कि अगर उसको अपनी मॉम को बचाना ही है तो उसे यहाँ पे कुछ ना कुछ तो ठीक करना पड़ेगा।
लेकिन उसको यहाँ पे कुछ भी चीज़ गड़बड़ नहीं दिख रहा रहता है। और तभी सिटुरु का फ्रेंड मिलता है जिसका कि नाम रहता है ओसामू, और वो दोनों बात कर रहे रहते हैं। तभी सिटुरु को कायो दिखती है और वो वहीं पे खड़े होकर पूरे टाइम कायो को ही घूरने लगता है। और फिर क्लासरूम में जाने के बाद सिटुरु की नज़र तभी भी कायो पे से नहीं हटती और वो पूरे टाइम कायो को ही देख रहा रहता है और वो कायो के पैर पे नोटिस करता है कि उसे वहाँ पर चोट लगी हुई है। और फिर रिसेस टाइम पे सिटुरु के सारे फ्रेंड्स एक जगह पे खड़े होकर बात कर रहे रहते हैं और वो लोग एक ही गेम के बारे में बात कर रहे रहते हैं, इसकी वजह से सबको बोरिंग हो रहा रहता है। तभी उस ग्रुप का सबसे स्मार्ट स्टूडेंट जिसका कि नाम रहता है किनिया, वो बोलता है कि हम लोग हमेशा एक ही गेम के बारे में बात करते हैं, इसकी वजह से हमको बोरिंग फील हो रहा रहता है। अगर हम लोग अलग अलग गेम खेलेंगे या फिर अलग अलग चीज़ें देखेंगे तो हमारे पास बहुत सारी बातें रहेंगी करने के लिए और हम लोग को कभी भी बोरिंग फील नहीं होगा। और किनिया सिटुरु से पूछता है कि सिटुरु मेरे पास एक सवाल है, ये थोड़ा पर्सनल है, क्या मैं पूछ सकता हूँ? तो सिटुरु हाँ बोलता है। और किनिया उससे पूछता है कि क्या तुम्हें कायो पे क्रश है? तो सिटुरु ये सुन के थोड़ा शर्मा जाता है और वो बोलता है कि नहीं, मुझे कायो पे क्रश नहीं है, बस मुझको उसके बारे में थोड़ा सा जानना है। तभी सिटुरु का फ्रेंड जिसका कि नाम होता है काजू, वो बोलता है कि अगर तुम्हें कायो के बारे में जानना ही है तो आज तुम शाम को कायो से बात करोगे। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं सिटुरु और कायो लेक के पास खड़े होकर बात कर रहे होते हैं। काजू ने बड़ी मुश्किल से कायो को मनाया रहता है, इसीलिए कायो यहाँ पे आई रहती है। और कायो उसे आते ही सबसे पहले बोलती है कि सिटुरु तुम सच में एक नंबर के बेवकूफ़ हो। ये सुनने के बाद सिटुरु उस पर भड़क जाता है कि तुम लोगों को ऐसे हेलो बोलती हो। तो सिटुरु बात शुरू करता है और वो बोलता है कि कायो कैसा रहेगा कि हम दोनों फ्रेंड्स बन जाए। तो कायो से बोलती है फ्रेंड तुमने मुझ में ऐसा देखा ही क्या जो तुम मेरे फ्रेंड बनने चले आए? अगर तुम्हारे पास कोई भी जवाब नहीं है तो रहने दो, मुझे भी पता है तुम भी मेरी तरह ही हो, फेक। और ये सुनने के बाद सिटुरु को शक होने लगता है कि कायो को कहीं पता तो नहीं चल गया कि वो कौन है। तो कायो सिटुरु से पूछते हैं कि कल मैंने तुम्हें देखा, तुम जल्दी घर चले गए, क्या तुम अपनी मॉम से इतना ज़्यादा प्यार करते हो? तो सिटुरु बोलता है कि हाँ मैं करता हूँ। तो कायो बोलती है कि चलो बहुत ही अच्छी बात है, और वो वहाँ से जाने लगती है। तो सिटुरु बोलता है कि ये ठीक है ना, हम दोनों फ्रेंड्स बन गए। तो कायो बोलते है कि फ्रेंड, हाँ तुम कहीं ऐसा तो नहीं सोचे कि तुम किसी किलर से मुझे प्रोटेक्ट करना चाहते हो। और सिटुरु ये सुनने के बाद पूरी तरीके से शॉक हो जाता है। और हम देखते हैं लेक की दूसरी तरफ कायो और सिटुरु को एक आदमी बैठ के देख रहा रहता है, जो कि उसके हाथ में एक पेपर प्लेन रहता है। और फिर अगले दिन स्कूल में सिटुरु के सारे फ्रेंड्स उससे पूछने लगते हैं कि उसने कायो के साथ कल क्या-क्या बातें की। तो सिटुरु उन सबको बताता है कि उसने खाली कायो को फ्रेंड बनने के लिए ऑफ़र किया। तो किन्या सबको शांत कराते हुए बोलता है कि तुम सब उसके ऊपर कुछ ज़्यादा ही हैवी होते जा रहे हो, सिटुरु तुम चिंता मत करो, हम लोग अगले साल भी साथ में ही रहने वाले हैं, तो तुम्हारे पास बहुत ही ज़्यादा टाइम है और तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो। तो सिटुरु किन्या को थैंक्स करता है। और फिर स्कूल से छुटने के बाद सिटुरु और किन्या एक जगह पे खड़े होकर बात कर रहे थे। किन्या सिटुरु से पूछता है कि उसने कायो के साथ क्या-क्या बातें की, तो सिटुरु भी उसे वही चीज़ बताता है कि जो चीज़ उसने सबको बताई थी। वो बोलता है कि खाली उसने कायो को फ्रेंड बनने के लिए ऑफ़र किया।
तो किनिया उसे बोलता है कि अगर तुम्हें कायो के थोड़ा और भी पास जाना है तो तुम्हारे पास क्लासरूम की असाइनमेंट बुक है और सारे बच्चों ने अपना अपना असाइनमेंट लिखा है और कायो ने अपना असाइनमेंट अपने ऊपर ही लिखा है तो वो तुम पढ़ के कायो के थोड़ा और भी पास जा सकते हो। तो सिटुरू उसको थैंक्स करता है और घर आता है और सबसे पहले असाइनमेंट बुक चेक करता है और वो कायो का असाइनमेंट खोल के पढ़ने लगता है और कायो ने हेडिंग डाला रहता है और town without me by Kayo Hinazuki. और कायो उसमें ये लिखी रहती है, जब वो बड़ी हो जाएगी तब वो यहाँ से बहुत दूर किसी एक आइलैंड पे चली जाएगी जहाँ पर कोई भी नहीं होएगा, ना ही उसका कोई क्लासमेट, ना ही उसका कोई टीचर, इवन उसकी मॉम भी नहीं रहेगी। उसका जो मन करेगा वो करेगी, उसका खेलने का मन करेगा तब वो खेलेगी, उसका खाना खाने का मन करेगा तब वो खाएगी। और वो सोचती है जब वो टाउन में नहीं रहेगी तब टाउन में कौन कौन सी चीज़ें नहीं बदलेगी। सारे बच्चे स्कूल जाएंगे तभी भी कोई चीज़ नहीं बदलेगी, सारे बड़े लोग काम पर जाएंगे तभी भी कोई चीज़ नहीं बदलेगी, और मॉम भी अपने डेली रूटीन पर रहेगी तभी भी कोई चीज़ नहीं बदलेगी। और वो जब सोचती है जब वो टाउन में नहीं रहेगी तो उसे बहुत ही ज़्यादा सुकून फील होता है। और ये सब पढ़ते पढ़ते सिटोरू एकदम शौक होने लगता है कि कायो अपने बारे में क्या क्या सोचती है और उसने क्या क्या लिख रखा है अपने बारे में। और तभी सिटोरू की मॉम आ जाती है, तब सिटोरू उस बुक को वहीं पे रख देता है और फिर डिनर करते वक्त वो अपनी मॉम से पूछता है कि क्या वो अपने लिए घर में बर्थडे पार्टी रख सकता है। तो सिटोरू की मॉम हाँ बोलती है और उससे पूछती है कि कितने लोग आने वाले हैं। तो सिटोरू बोलता है कि खाली पाँच ही जन आने वाले। तो सिटोरू की मॉम बोलती है अच्छा ठीक। और फिर सोने के टाइम पे सिटोरू सोच रहा है वो जितना हो सके उतना जल्दी कायो के नज़दीक जाए। और साइड में उसकी मॉम बैठी रहती है और वो काउंट कर रही रहती है कि उन्हें बर्थडे के लिए कौन कौन सा सामान लाना है। और वो तो अभी नोटिस करती है कि सिटूर ने बोला खाली पाँच जन आने वाले। तब सिटूर की मॉम उससे पूछती है कि सिटूर तुम जाग रहे हो, तुमने बोला पाँच जन, क्या तुमने अपने लिए गर्लफ्रेंड भी ढूंढ ली है? और ये सुनने के बाद सिटूर थोड़ा शौक हो जाता है और मन में सोचता है।
कि मॉम को कैसे पता चल गया?
और फिर अगले दिन स्कूल से छूटने के बाद कायो अकेले ही घर जा रही रहती है। तो सिटूर का फ्रेंड उसे बताता है कि कायो तो अकेले ही घर जा रही है। तो सिटूर उसे बोलता है कि इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है और वो वो भी वहाँ से निकल जाता है। और सिटूर रास्ते में जाते हुए सोच रहा है कि उसे बिल्कुल भी जल्दी नहीं है, क्योंकि उसे पता रहता है कि कायो उसे कहाँ पर मिलने वाली है। और वो कायो को ढूंढते हुए उसी पार्क में आता है जिस पार्क में उसने उसे एक आखिरी बार देखा था। और वो कायो के पास जाता है। तब कायो उसे पूछते है कि वो इतनी रात को क्या कर रहा है। तो सिटूर उसे बोलता है कि जैसा उसने पहली बार कहा था वो तुम्हारा खाली फ्रेंड बनना चाहता है। तो कायो उसे बोलती है कि सिटूर तुम पता है तुम खाली प्रिटेंड करते हो लोगों से अच्छे से बात करना और उनकी चिंता करना, और मैं सोचती हूँ इसमें कुछ भी बुरा नहीं है। तो सिटूर से बोलता है कि हाँ कायो, जो तुम बोल रही हो सारी चीज़ें सच है, मैं खाली प्रिटेंड करता हूँ लोगों से अच्छे से बात करना और उनकी चिंता करना, और मैं अपने आप से पूछता हूँ कि मेरे जैसे लूज़र के पास इतने अच्छे फ्रेंड हो कैसे सकते हैं। और तुम्हें पता है मैंने सारी चीज़ें पसंद करना शुरू कर दी और वो काम भी करने लगा। स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत मुश्किलें हुई मुझे भी, लेकिन बाद में सारी चीज़ें ठीक हो गई अपने आप। तो कायो वही सेम चीज़ बोलती है जो कि काटागिरी ने उसे बोली थी। हाँ, कोशिश करते करते शायद से कभी वो सच हो जाए। और सिटोरू को ये सुनकर एक शौक लगता है और वो सोचता है कि ये तो एक तरीके से देजा वू की तरह है।
और एक फ़न फैक्ट, सिटुरु ने ये बातें तीन बार सुनी है, एक बार अपने बचपन में, एक बार बड़े होने के बाद और एक बार वापस से बचपन में आने के बाद। और सिटुरु सोच रहा है कि हाँ, हमें बदलने के लिए और हमें कोई चीज़ पाने के लिए उसके लिए हमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके हम बदलते हैं और तब जाके हमें वो चीज़ मिलती है। क्या कायो भी वही सेम चीज़ कर रही है? सिटुरु को पूरी तरीके से शक रहता है कि कायो की मॉम उसे रोज़ रात को मारती है, लेकिन वो सिटुरु के सामने ऐसा प्रिटेंड करती है कि जैसे उसे कोई चीज़ का फ़र्क ही ना पड़ता हो। और सिटुरु ये सारी चीज़ें सोच रहा है और वो कायो को अपने बर्थडे के लिए इनवाइट करता है और वो उसे बताता है कि उसका बर्थडे कब है। उसका बर्थडे रहता है सेकेंड मार्च। और ये सुनकर कायो थोड़ा शॉक होती है और टॉपिक चेंज करने के लिए कायो सिटुरु के हाथ पे पॉइंट आउट करती है और उसे बोलती है कि क्या उसके पास ग्लव्स नहीं है। और सिटुरु अपने हाथ को देखते हुए बोलता है कि हाँ उसके पास ग्लव्स था, लेकिन अभी कहीं घूम गया है या फिर उसे मिल नहीं रहा। और वो अपने हाथ को देख ही रहा रहता है, तभी कायो उसके हाथ पर अपना हाथ रख देती है और ये देखकर सिटुरु थोड़ा शर्माने लगता है और वो अपने मन में बोलता है कि टेक इट ईजी ब्रो, तुम अभी उनतीस साल के हो, तुम शर्मा क्यों रहे हो। और तभी कायो अपना हाथ हटा लेती है और उससे पूछती है क्या वो ठीक है, तो सिटुरु बोलता है कि हाँ वो ठीक है। और कायो बोलती है कि हाँ चलो हम दोनों फ्रेंड्स बन सकते हैं क्योंकि तुम्हारे साथ थोड़ा आसान है बात करना। तभी सिटुरु बोलता है कि हाँ क्योंकि मैंने डिसाइड किया तुम्हारे साथ ऑनेस्टली रहना। और ये सुनने के बाद कायो थोड़ा शॉक हो जाती है और शर्मा के वहाँ से भाग जाती है और ये वाला एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है।